नमस्कार दोस्तों, UPSSSC PET की इस विजेता बैच में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा विभिन्न परीक्षाओं में विज्ञान के जितने प्रश्न पूछे गए हैं उनको हल कर रहे हैं। इस क्रम का यह दूसरा वीडियो है, इससे पहले एक वीडियो पड़ चुका है और ये सभी प्रश्न पेट के साथ साथ जितने भी वनडे एग्जाम है जहां पर भी विज्ञान पूछा जाता है उसके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए अपने प्रश्नों को हम लोग शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, मनुष्य में अग्र चवर्णक दांतों का चवर्णक दांतों के साथ अनुपात है। अग्र चवर्णक मतलब प्रीमोलर, ठीक है, इसे कहा जाता है प्रीमोलर, इसे कहा जाता है चवर्णक मोलर। तो इसके बीच का अनुपात पूछ रहा है, तो हमें पता होना चाहिए टोटल अनुपात क्या होता है। हमारे मुंह में चार प्रकार के दांत होते हैं, एक होता है हमारा इंसीजर, एक होता है हमारा कैनाइन, एक होता है प्रीमोलर प्रकार का, एक होता है मोलर। इनका जो अनुपात होता है वो होता है इक्कीस तेईस, ठीक है, इक्कीस तेईस। पूछ रहा प्रश्न में अग्र चवर्णक और चवर्णक के बीच में, मतलब प्री मोलर और मोलर के बीच में, तो यहाँ कौन सा अनुपात है, दो अनुपात तीन का यहाँ पे अनुपात है। तो ये ऑप्शन हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर यही अनुपात बाल्य अवस्था में पूछा जाए, ठीक है, बाल्य अवस्था में जब बीस दांत होते हैं, ठीक है, ये वयस्क अवस्था की बात है जब हमारे मुंह में बत्तीस दांत हो जाते हैं। जब बाल्य अवस्था में बीस दांत होते हैं तो ये अनुपात होता हमारा इक्कीस जीरो दो, ठीक है, इक्कीस जीरो दो का मतलब प्री मोलर कोई भी निकला नहीं होता। इस प्रकार इसमें हमारे मुंह में होते हैं कुल बीस दांत, ठीक है। दांत कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के, इंसीजर, कैनाइन, प्री मोलर और मोलर। अगर हिंदी में कहें तो ये हो जाएगा हमारा कृतनक, ये हो जाएगा रतनक, ये हो जाएगा अग्र चवर्णक, ये हो जाएगा चवर्णक। उनका जो अनुपात होता है इक्कीस तेईस होता है वयस्क अवस्था में, बाल्यावस्था में इक्कीस जीरो दो होता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला हमारा यकृत के विसरण के दूसरे चरण के दौरान कौन से अणु अपशिष्टों के साथ संलग्न हो जाते हैं और उन्हें शरीर से बाहर निकाल देते हैं। ये प्रोटीन अणु होते हैं, ठीक है। प्रोटीन अणु जो है ये अपशिष्ट के साथ जुड़ जाते हैं और उसको हमारे शरीर से बाहर निकाल देते हैं। और यकृत का काम क्या है, यकृत का काम होता है जब प्रोटीन टूटती है तो ठीक है, इससे अमोनिया बनती है। प्रोटीन जब टूटती है तो इससे अमोनिया बनती है। यकृत क्या करता है, इस अमोनिया को यूरिया में बदल देता है जो कम विषैला होता है, ठीक है, ये काम इसका हो जाता है। दूसरा काम क्या है, या बाइल जूस का, ठीक है, यकृत बाइल जूस का सिक्रीशन होता है, सिक्रीशन करता है बाइल जूस का, ये सिक्रीशन करता है मतलब सिक्रीट करता है, और ये बाइल जूस जाके गाल ब्लैडर में, ये स्टोर हो जाता है, ठीक है। बाइल जो जाके स्टोर कहाँ होता है? गाल ब्लैडर में, लेकिन बनता कहाँ है? ये हमारे यकृत में बनता है। और यकृत की बात करें तो यह हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। इसका वजन लगभग डेढ़ से दो किलोग्राम के आसपास होता है, ठीक है। यह हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह बाइल जूस का सिक्रेशन करती है, इसकी अमोनिया को यूरिया में बदल देती है जो कम विषैली होती है, ठीक है। और यह हमारे शरीर की रसायन की बहुत बड़ी फैक्ट्री है, ठीक है, रसायन की बहुत बड़ी फैक्ट्री है। तो ये सब काम क्या हमारे यकृत के काम है। अगर कोई व्यक्ति जहर खा के मर जाता है तो उसकी यकृत की सबसे पहले जांच की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से किस प्रकार के कोयले में सबसे अधिक कार्बन सामग्री होती है। ये कोयले चार, मुख्यतः जो कोयले होते हैं हमारे चार प्रकार के होते हैं। एक होता है हमारा एंथ्रासाइट, ये पहला प्रकार, दूसरा बिटुमिनस, तीसरा लिग्नाइट, चौथा हमारा पीट, ठीक है। सबसे अच्छा जो हमारा कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है, ठीक है। सबसे अच्छा जो हमारा कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है। इस कोयले में लगभग 80 से पंचानवे प्रतिशत क्या पाया जाता है, कार्बन पाया जाता है, ठीक है। ये सबसे अच्छे प्रकार का कोयला होता है, सबसे ज्यादा उष्मा इसी से मिलती है। दूसरा जो बिटुमिनस प्रकार का होता है, इसमें पाया जाता है पचपन से से पैंसठ प्रतिशत तक इसमें कार्बन पाया जाता है, ठीक है। ये इससे थोड़ा खराब होता है। तीसरा लिग्नाइट प्रकार का होता है, इसमें पैंतालीस से पैंतालीस प्रतिशत से पचपन प्रतिशत तक कार्बन पाया जाता है, ठीक है, पचपन प्रतिशत तक कार्बन पाया जाता है। ये इससे खराब होता है। और सबसे खराब जो स्थिति होती है ये होती है हमारी पीट कोयले की, इसमें कार्बन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम होती है। तो सबसे अच्छा कोयला हमारा कौन सा हो गया, एंथ्रेसाइट, दूसरे नंबर का बिटुमिनस, तीसरे का लिग्नाइट, चौथे स्थान पर होता है पीट कोयला, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक ना चिपकने वाले बर्तन की सतह पर लेपित किया जाता है? यह हमारा है टेफ्लॉन, ठीक है। टेफ्लॉन जो है इसको एक ना चिपकने वाली सतह के रूप में लेपित किया जाता है बर्तनों पर, जिससे खाना बनाते समय खाना उसमें चिपकता नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न, ध्वनि तरंग की कौन सी विशेषता इसके तारत्व को तय करती है? तारत्व मतलब पिच, ठीक है। पिच को तय करना मतलब आदमी कितना मोटा बोले कितना पतला बोलेगा, ये कौन तय करता है? आवृत्ति, ठीक है। जो औरतें होती हैं उनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है, उनकी बोलने की जो फ्रीक्वेंसी होती है उस उसमें आवृत्ति मतलब फ्रीक्वेंसी उनकी क्या होती है, ज़्यादा होती है। आवृत्ति अगर उनकी ज़्यादा होती है तो उसमें ऊर्जा भी ज़्यादा होती है और इस प्रकार तारत्व जो होता है, तारत्व पिच बढ़ जाती है। आवृत्ति जितनी ज़्यादा बढ़ती जाती है तारत्व उतनी ज़्यादा भी बढ़ जाए बढ़ जाएगा और आवाज़ क्या हो जाएगी, आवाज़ पतली हो जाती है, ठीक है, पतली हो जाती है। और जैसे जैसे आवृत्ति घटती है तारत्व क्या हो जाएगा, घट जाएगा और आवाज़ मोटी हो जाती है, ठीक है, मोटी हो जाती है। जो मेल होते हैं, मेल उसमें आवृत्ति कम होती है, तारत्व कम होता है, आवाज़ मोटी होती है। जितने भी फीमेल होते हैं उसमें आवृत्ति ज़्यादा होती है, ठीक है, तारत्व ज़्यादा होता है, आवाज़ पतली होती है। तो तारत्व जो होता है वो आवृत्ति पे निर्भर करता है। और आवृत्ति के बारे में कि आवृत्ति जो होता है तरंग दैर्घ्य का, ठीक है, तरंग दैर्घ्य का उल्टा होता है, ठीक है। आवृत्ति अगर बढ़ेगी, आवृत्ति यदि बढ़ती है तो तरंग दैर्घ्य घटता है, ठीक है, आवृत्ति अगर बढ़ती है तो तरंग दैर्घ्य घटता है। अगला प्रश्न हमारा है कि हार्मोन इंसुलिन हमारे शरीर में किस ग्रंथि द्वारा सिक्रीट होता है या बनता है, ठीक है, यह हमारे अग्नाशय के द्वारा बनता है, ठीक है, यह हमारे अग्नाशय के द्वारा बनता है। अग्नाशय पे पाई जाती लैंगरहैंस की दीपिकाएं, ठीक है, लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं और इसी की बीटा सेल से क्या होता है, इंसुलिन का सिक्रीशन होता है, ठीक है, इंसुलिन का सिक्रीशन होता है लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं के द्वारा, ठीक है। तो हार्मोन इंसुलिन का सिक्रीशन अग्नाशय ग्रंथि द्वारा होता है। अग्नाशय ग्रंथि के लैंगरहैंस की दीपिकाएं पाई जाती हैं, इसकी बीटा सेल से इंसुलिन का सिक्रीशन होता है। तो अग्नाशय जो क्या है, हमारी सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, ठीक है। ग्रंथि दो प्रकार की होती है, मतलब हो गई मुख्यतः एक बाह्यस्रावी, एक अंतःस्रावी, ठीक है। ये बाह्यस्रावी जैसे यकृत क्या है, ये बाह्यस्रावी ग्रंथि सबसे बड़ी सबसे बड़ी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि है। थायराइड क्या है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। अग्नाशय क्या है, सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। दूसरी बात, ये थायराइड ग्रंथि से भी बड़ी है। अगर पूछी जाए मिश्रित या इससे ना मतलब लिया जाए तो सबसे बड़ी ग्रंथि हमारी यकृत हो जाती है, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि अग्नाशय हो जाती है, तीसरी थायराइड। लेकिन कहा जाए कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है, तो हमारा हो जाता है थायराइड, ठीक है। तो सबसे बड़ी बाह्यस्रावी तो यकृत हो जाएगा, मिश्रित अग्नाशय हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस किसका एक महीन सफेद पाउडर होता है। कहने का मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो किसका बना होता है, ठीक है। ये हमारा बना होता है कैल्शियम सल्फेट का, ये बना होता है कैल्शियम सल्फेट का। इसका फार्मूला होता है सी ए S O four into half H two O, ठीक है। ये बना होता है कैल्शियम सल्फेट का, और इसका प्रयोग पाँव अगर हड्डियाँ टूट जाती है तो प्लास्टर लगाने में, ठीक है, प्लास्टर करने में, और घर की जब पुताई पीओपी लगाना होता है तो उसमें भी इसका प्रयोग प्लास्टर ऑफ पेरिस का किया जाता है। तो ये बना होता है कैल्शियम सल्फेट का, इसका फार्मूला होता है C S O four into half H two O, और इसका प्रयोग प्लास्टर में या घर की क्या नाम पुताई से पहले उसका पीओपी कराने में इसका प्रयोग होता है। अगला प्रश्न हमारा है कि चंद्रयान फर्स्ट भारत का चंद्रमा पर पहला मिशन किस तारीख को श्रीहरिकोटा से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया? तो ये प्रक्षेपित किया गया जो पहला वाला था, ठीक है, ये प्रक्षेपित किया गया 22 अक्टूबर 2008 को, ठीक है। ये काम किया था 30 अगस्त 2009 तक, ये सफलतापूर्वक काम किया था, ठीक है। छोड़ा कब गया? 22 अक्टूबर 2008 को। कब तक काम किया? 30 अगस्त 2009 तक इसने काम किया। अच्छा, आप लोग कमेंट करके बताइए कि जो चंद्रयान टू गया था ये कब छोड़ा गया था, ठीक है, अभी हाल ही में छोड़ा गया था, ये कब छोड़ा गया था, आप ये डेट बताइएगा कमेंट करके। और आप लोगों से निवेदन है, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे आपका प्यार बराबर हमसे मिलता रहे, हमारा भी ये परिवार धीरे धीरे बड़ा होता रहे। अगला प्रश्न हमारा है कि अंटार्कटिका में भारत का नया बेस जिसे 2015 में अधिकृत किया गया, जिसका निर्माण 114 जहाज रानी कंटेनरों के द्वारा किया गया, ठीक है, क्या नाम है? तो उसका नाम भारती है, ठीक है, भारती है। अंटार्कटिका में और भी भारत के क्या नाम है ऐसे छोटे छोटे बेस बनाए गए हैं। सबसे पहले गंगोत्री बनाया गया था, उसके बाद मैत्री, अभी हाल ही में 2015 में हमारा भारती बनाया गया, जो कि 134 जहाज रानी कंटेनरों का उपयोग करके इसको बनाया गया। अगला प्रश्न हमारा है कि भारत का पहला नाभिकीय पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत, ठीक है, जिसको भारत नहीं बनाया था, ठीक है, नाभिकीय पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत किस जहाज निर्माण केंद्र पर बनाया गया? तो ये विशाखापत्तनम, ठीक है, विशाखापत्तनम में ये बनाया गया। और विशाखापत्तनम की बात करें तो ये सबसे गहरा बंदरगाह है, ठीक है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। और इसी पर क्या हुआ था, आईएनएस अरिहंत को बनाया गया था, जो कि एक परमाणु पनडुब्बी है, नाभिकीय पनडुब्बी है। इसका निर्माण विशाखापत्तनम जहाज निर्माण केंद्र पर किया गया था। अगला प्रश्न हमारा है कि उपवास के बाद रक्त शर्करा का स्तर कितना होने पर मनुष्य प्री डायबिटिक माना जाता है, मतलब डायबिटिक नहीं हुआ लेकिन होने वाला है। तो यदि आप उपवास के बाद सुबह सुबह आप अपना शुगर चेक करवाने जाते हैं तो यदि वो 100 से 125 के बीच में आ रहा है तो कहने का मतलब आप प्री डायबिटिक है, आपको डायबिटीज हो सकता, हुआ नहीं है, आपको डायबिटीज हो सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि नारियल के रेशे में शक्तिशाली फैटी एसिड बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इन्हें माध्यम श्रृंखला में क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है ट्राइग्लिसराइड, ठीक है। इन जो रेशों में जो फैटी एसिड होता है उसको ट्राइग्लिसराइड कहा जाता है, ठीक है। और जो हमारा नारियल होता है उसमें थ्री न्यूक्लिएटेड सेल पाई जाती है, ठीक है, थ्री न्यूक्लिएटेड सेल पाई जाती है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, ठीक है। विटामिन सी की कमी से हमारा स्कर्वी नामक रोग हो जाता है, जिसमें मसूड़ों से खून आने लगता है। हमारी अगर इसकी कमी हो जाती है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी घट जाती है। बेरी बेरी जो रोग होता है, ठीक है, बेरी बेरी जो रोग होता है बी वन की कमी से होता है। बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, इसे थायमीन कहते हैं, थायमीन भी कहा जाता है। विटामिन बी थ्री, ठीक है, विटामिन बी थ्री की कमी से हमारा पेलाग्रा रोग होता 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 हो जाता है। इसका नाम होता है निकोटिनामाइड, रासायनिक नाम निकोटिनामाइड टिनामाइड या नियासिन, ठीक है, या नियासिन कहा जाता है। इसकी कमी से क्या हो जाता है, पेलाग्रा नामक रोग हो जाता है। रतौंधी जो होता है हमारा विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी, तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी। इसका जो रासायनिक नाम होता है होता है रेटिनाल। हमने आपको बताया था रतौंधी आंखों में होता है, आंखों में रेटिना पाई जाती है, इस प्रकार इसका जो रासायनिक नाम होता है रेटिनाल हो जाता है। इसमें से दो विटामिन जो विटामिन बी और सी आप देख रहे हैं, ठीक है, बी विटामिन बी और विटामिन सी, ये दोनों क्या है, ये दोनों जल में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। हमने कल आपको बताया था, तो इससे पहले वाले वीडियो, कल नहीं परसों पढ़ा था, कल नहीं वीडियो पढ़ पाया था। विटामिन बी और सी जो था ये दोनों थे जल में घुलनशील, और चार विटामिन और ए डी ई के, ये चारों विटामिन थे वसा में घुलनशील। हमने इसका नाम भी आपको बताया था। और इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर हमारा हो जाता है विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, स्कर्वी। विटामिन बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी, ठीक है, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी, विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा, विटामिन ए की कमी से हमारा रतौंधी रोग होता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि बेरी जैसे क्रेनबेरी, स्ट्रॉबेरी और रास्पबेरी में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो इन सब में क्या पाया जाता है, मैंगनीज नामक खनिज पाया जाता है, ठीक है। पालक के पत्तों में क्या पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, ठीक है। और आयोडीन जो होता है समुद्री घास, समुद्री जितने खरपतवार होते हैं उसमें आयोडीन पाया जाता है। और कैल्शियम हम लोग दूध लेते हैं, ठीक है, कैल्शियम के लिए। तो जो बेरी होता है उन सब में क्या पाया जाता है, मैंगनीज नामक एक तत्व पाया जाता है। और जितने भी बेरी होते हैं वो सभी विटामिन सी के प्रचुर मात्रा पाई जाती है। सभी बेरी में क्या होता है, विटामिन सी की प्रचुर मात्रा भी पाई जाती है। अगला प्रश्न हमारा है कि काफी सिफारिश की जाने वाली खाद्य पदार्थ ब्रोकली सब्जियों के किस परिवार से आती है? तो यह आती है फूल गोभी, ठीक है। अभी आप जब दुकान पे आप जाते हैं सब्जी लेने तो एक सफ़ेद वाली फूल गोभी होती है, ठीक है, सफ़ेद वाली सफ़ेद सफ़ेद होता है। एक जो होता है, एक फूल गोभी होती है हरी हरी होती है, ठीक है, जैसे लगता है उसके ऊपर काई जमी है, वो जो हरी वाली होती है उसी को कहा जाता है ब्रोकली, ठीक है। ब्रोकली ये फूल गोभी का परिवार का हिस्सा है। आलू अगर पूछे तो आलू क्या है? ये कंद है, ठीक है, मतलब ये तना है, ठीक है। आलू क्या है? तना है। अदरक क्या है? ये भी तना है, लेकिन इसको प्रकंद कहते हैं। और चुकंदर क्या है? ये जड़ है, ठीक है, ये क्या है? जड़ है। चुकंदर, मूली, गाजर, ठीक है, सलजम, ये सब क्या है? गंजी, ये सब जड़ है, ठीक है। आलू क्या है? वो तना है। और अदरक क्या है? ये भी तना है, लेकिन प्रकंद के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, रक्त स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? रक्त के जमाव के लिए विटामिन के हमारा आवश्यक होता है। इसका रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन, ठीक है, इसका रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन। रासायनिक नाम याद रखना इसलिए जरूरी होता है कि कभी-कभी इस तरह नाम लेके रासायनिक नाम से पूछ लेता है, तब इसकी जरूरत हमें पड़ती है। विटामिन ए का हमने बताया, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, तो इसका रत आंखों में होता है तो रेटिनल, ठीक है। विटामिन डी, ठीक है, विटामिन डी का हो जाता है हमारा कैल्सीफेरॉल, और विटामिन ए का हो, ई का हो जाता है टोकोफेरॉल, ठीक है। ये इनके रासायनिक नाम है, आप इसे भी याद रखिएगा। विटामिन डी की कमी से सूखा रोग हो जाता है, हड्डियां मुड़ जाती हैं। विटामिन ई की कमी से बांझपन हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि रक्त में श्वेत रक्त कोशिकाओं की सामान्य संख्या कितनी होती है? तो ये सामान्य संख्या जो होती है ये होती है 4.5 से दस हजार के पर एम एम के मिलीमीटर क्यूब के बराबर। कहने का मतलब एक मिलीमीटर क्यूब कोई आयतन है, इसके अंदर अगर रक्त डालेंगे तो उसमें 4.5 से दस हजार के बीच में क्या होंगे, हमारी डब्ल्यू बी सी होंगी, ठीक है, हमारी डब्ल्यू बी सी इतनी होंगी। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने आर बी सी की चर्चा की थी। आप कमेंट करके बताइए कि एक एम एम क्यूब में पर एम एम क्यूब में कितने आर बी सी के अणु होते हैं, ठीक है। प्लेटलेट्स भी आप बताइएगा, क्योंकि प्लेटलेट्स हर कोई जानता है कि पर एम एम क्यूब में कितने प्लेटलेट्स होते हैं, तो उसको भी आप कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि अल्बर्ट आइंस्टीन को किस लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इनको जो किया गया था प्रकाश या काश विद्युत प्रभाव नहीं होना चाहिए, यहाँ होगा प्रकाश प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए, ठीक है, इनको नोबेल पुरस्कार सन 1921 में दिया गया था आइंस्टीन को, ठीक है। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार जो मिला था 1921 मिला था प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज के लिए। अगला प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ कठोर पानी में अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। कठोर पानी में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा पदार्थ पाया, इसका सही उत्तर है हमारा कैल्शियम और मैग्नीशियम, ठीक है। कठोर पानी में कैल्शियम और मैग्नीशियम अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। और कठोरता दो प्रकार की होती है, एक होती है अस्थायी कठोरता, एक होती है अस्थायी। लेकिन इन दोनों में क्या होता है, जो हमारे कैल्शियम और मैग्नीशियम है, इन्हीं के क्लोराइड, सल्फेट या बाइकार्बोनेट, यही सब घुले रहते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि आलू में ब्लैक हार्ट बीमारी किस कारण होता है? तो जब वहाँ हम आलू का भंडारण करते हैं, यदि वहाँ ऑक्सीजन की कमी होती है तो आलू अंदर से अंदर अंदर ही क्या करेंगे, काली काली हो जाएगी, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, जब हम काटेंगे आलू को, ठीक है, इसको आधे पर से काटेंगे, देखेंगे बीच में सड़ा काला हो गया, तो कहने का मतलब ये जहाँ आलू रखी गई थी वहाँ ऑक्सीजन की कमी थी। ये जो हमारे जितने भी अनाज है उनको जब हम रखते हैं, ठीक है, तब भी वो जिंदा रहते हैं, ठीक है, वो तब भी जिंदा रहते हैं, उनको श्वास श्वसन क्रिया की जरूरत होती है और उनके पास एक भ्रूण होता है, उसको ये लोग न्यूट्रिशन भी देते रहते हैं, तो ये सब क्रियाएं चलती रहती हैं। यदि जहाँ पे आलू का भंडारण किया गया वहाँ पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं है तो आलू क्या होगा, अंदर से सड़ने लगेगा, काला काला हो जाएगा, उसी को ब्लैक हार्ट बीमारी कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला कोई प्रश्न नहीं है। दोस्तों आप लोगों से निवेदन है कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आपको जितने भी वीडियो यहाँ अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलती रहे। चल तो चलिए आज विदा लेते हैं इसी के साथ। जय हिंद, जय भारत।